कंगना रनौत के टीम का फूटा गुसा सुशान पर मीटू के आरुप लगाने वालों को दिया मू तोट जवाब कहां कि ये सुशान को डिप्रेशन की और ले जाने का तरीका था आईए जानते हैं पूरा मामला क्या है सुशान सिंग राजपुत के जाने के बाद से इंडस्री में कई तरह के मुद्दे लाइमलाइट में आ गए है निपोटिजम की कहानियों से लेकर सुशान को कैसे कई फिल्मों से निकाला गया ये तक डिसकस किया जाने लगा और इन कहानियों को सुन फैंस भी नाराज है बॉलिवुट के उन लोगों से जो प्रिवलिज्ट है और जो निपोटिजम को बड़ावा दे रहे है ऐसे में आपको याद दिला दे की साल 2018 में जब बॉलिवुट में एक रेवल्यूशन के तौर पर मीटू मोमेंट शुरू हुआ था तब सुशान के खिलाफ भी कई allegations लगाए गए थे लेकिन उस टाइम पर सुशान ने प्रूफ समेत ये साबित कर दिया था कि वो सब जोट है लेकिन अब जब सुशान नहीं रहे तब उन बातों को एक बार फिर एहमियत दी जा रही है सुशान के सपोर्ट में अब कंगना रनौत ने की है बात टीम कंगना रनौत ने ट्वीट कर बताया कि कैसे लोग अकेले पड़ जाते है फिर डिप्रेशन का शिकार होते है और फिर ऐसे स्टेप्स लेने पर मजबूर हो जाते है ट्वीट में लिखा किसी को भी अलग करना और उनके दिमाग से खेलना बहुत आसान है जिससे वो उदास हो जाते है और फिर अपने असहनिय दर्थ के लिए लॉंग टर्म समाधान के रूप में आत्महत्या का सल्यूशन देते है कई कमजोर दिमाग इस जाल में गिर गये है तरसल ट्विटर पर एक ट्वीट वाइरल हो रहा है जहां उन्होंने सुशान पर लगे फॉल्स मीटू के बारे में लिखा और इसी ट्वीट पर कंगना की टीम ने रिप्लाई देते हुए नाराजगी जाहिर की उस यूजर ने लिखा था आपको याद दिला दे की सुशान पर दिल बेचारा को स्टार संजना संखी को हराइस करने का आरोप लगा था लेकिन इन बातों को खुट संजना ने और फिम के डिरेक्टर मुकेश चाबरा ने गलत बताया था मुकेश चाबरा ने उस बग सुशान के सपोर्ट में कहा था आई टोटली स्टान बाई सुशान सिंह राजपूत no such incident happened on the sets and let's not have a twitter trial and make an innocent person suffer for somebody else's ulterior motives I had clarified this on twitter long back and I still maintain it वही संजना ने clarification देते वे कहा था I would like to clarify that no such incident took place with me let's put an end to these conjectures देखे संजना ने आगे post में क्या लगा और आप टीम कंगना की ओर से आये इस tweet में वो ये कहना चाह रही है कि ये सब सुशान को depression में डालने की साजिश थी well आपका क्या कहना है इस tweet के बारे में और सुशान पर तब लगे उन me too आरोपो के बारे में do post your comments